Welcome back दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कोशिका, उनके अंगक, स्ट्रक्चर और उनके function के बारे में। दोस्तों, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि हर एक जीव एक सिंगल कोशिका से आरंभ होता है बनना, और इसीलिए कोशिका को जीवन की छोटी इकाई कहेंगे। जिस प्रकार एक मकान छोटे-छोटे ईंट से मिलकर के बना होता है, उसी प्रकार हमारा शरीर, एक जीवन का शरीर छोटे-छोटे कोशिकाओं से मिलकर के बना होता है। इसीलिए हम बोल सकते हैं कि कोशिका सजीव की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई होता है। अगर खोजकर्ता के हिसाब से देखा जाए तो सबसे पहले कोशिका की खोज 1665 में रॉबर्ट हुक के जरिए कॉर्क में मृत कोशिका की खोज किया गया था। उसके बाद एंटोनी वॉन ल्यूवेनहुक नाम का वैज्ञानिक, जिन्होंने 1674 में तालाबों में पाए जाने वाले शैवालों में स्वतंत्र रूप से जीवित कोशिका की खोज किया गया था। तो सबसे पहले मृत कोशिका की खोज 1665 में रॉबर्ट हुक के जरिए और जीवित कोशिका की खोज 1674 में एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक के जरिए किया गया था। दोस्तों, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि cell के अध्ययन को साइटोलॉजी कहेंगे और वहीं पर अगर देखा जाए ऊतकों के अध्ययन को हिस्टोलॉजी कहेंगे। अब ऊतक किनको बोलेंगे? तो कोशिकाओं के ऐसे समूह जो एक जैसे वर्क करे, एक जैसे कार्य करे, उनको ऊतक कहेंगे और ऊतकों के अध्ययन को हिस्टोलॉजी कहते हैं। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि वैसा जीव जो एक कोशिका से मिलकर के बना होता है उसे एक कोशिकीय जीव कहेंगे, और वैसा जीव जो बहुत सारी कोशिका से मिलकर के बना होता है उसे बहुकोशिकीय जीव कहेंगे। वास्तव में केंद्रक की उपस्थिति के आधार पर कोशिका को दो भागों में बांटेंगे, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। तो प्रोकैरियोटिक उन कोशिकाओं को कहेंगे जिनका न्यूक्लियस यानी कि केंद्रक वेल डेवलप्ड नहीं होता है, और वहीं पर देखा जाए यूकैरियोटिक उन कोशिकाओं को कहेंगे जिनका न्यूक्लियस यानी कि केंद्रक वेल डेवलप्ड होता है, सही तरीका से बना होता है। और इसीलिए प्रोकैरियोटिक से बना जितनी भी जीव होता है वो एक कोशिका का होता है, और यूकैरियोटिक से बना जितनी भी जीव होता है वो बहुकोशिकीय होता है। दोस्तों, जैसे कि अभी हम लोग पता किए कि रॉबर्ट हुक नाम का वैज्ञानिक जिन्होंने कोशिका को सबसे पहले खोजा था और इन्होंने अपना एक पुस्तक लिखा था जिसका नाम है माइक्रोग्राफिया। तो सबसे पहले कोशिका का पता रॉबर्ट हुक ने 1665 में लगाया तथा अपनी पुस्तक माइक्रोग्राफिया कोशिका का वर्णन किया था। और वहीं पर ल्यूवेनहुक ने सबसे पहले उन्नत सूक्ष्मदर्शी से शैवाल में स्वतंत्र रूप से जीवित कोशिका का पता लगाया था।
कोशिका को हम लोग दो भागों में बांटेंगे, एक हो गया जंतु कोशिका और दूसरा हो गया पादप कोशिका। तो जंतु कोशिका उन कोशिकाओं को कहेंगे जो जंतुओं में पाया जाता है, और पादप कोशिका उन कोशिकाओं को कहेंगे जो पादपों में यानी कि पेड़ पौधा में पाया जाता है। अब हम लोग बात करने वाले हैं ऑर्गेनेल्स यानी कि कोशिकांग के बारे में। कोशिकांग कोशिका का बड़ा भाग है जो कोशिका झिल्ली या प्लाज्मा झिल्ली से घिरा एक तरल पदार्थ होता है। इसमें बहुत से कोशिका के घटक होते हैं जिसे कोशिका अंग कहते हैं। दोस्तों, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि कोशिका के अंदर, कोशिकांग के अंदर बहुत सारी कोशिका का अंग होता है। तो हम लोग एक एक करके कोशिकांग के अंगकों के नाम, उनके खोजकर्ता और फिर कार्यों के बारे में डिस्कस करेंगे। फिर बाद में इन अंगकों को डिटेल से स्टडी करेंगे। तो सबसे पहला नंबर में आता है हरित लवक। दोस्तों, हम लोग जानते हैं कि हरित लवक का खोज सिम्पर नाम का वैज्ञानिक ने किया था और इनका कार्य देखा जाए तो प्रकाश संश्लेषण के जरिए भोजन का निर्माण करना होता है। दूसरे नंबर में आता है mitochondria. mitochondria ना जो कोशिकांग है वो कॉलिकर नाम का वैज्ञानिक ने किया था और mitochondria का प्रमुख कार्य होता है एटीपी का निर्माण करना। एटीपी का फुल फॉर्म होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, जो कि ऊर्जा ऊर्जा का एक रूप होता है। नेक्स्ट है इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम यानी कि अंतःप्रद्रव्यी जालिका, और इनका खोज पोर्टर नाम का वैज्ञानिक ने किया था। इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का दो भाग होता है, एक होता है स्मूथ भाग और एक होता है रफ भाग। स्मूथ भाग में फैट का निर्माण होता है और रफ भाग में प्रोटीन का निर्माण होता है। चौथा नंबर में आता है गोल्जी का या फिर गोल्जी कॉम्प्लेक्स, और इनकी खोज कैमिलो गोल्गी नाम का वैज्ञानिक ने किया था। गोल्जी काय का प्रमुख कार्य अगर देखा जाए तो शुक्राणु तथा निर्माण का संश्लेषण करना, निर्माण करना तथा अपशिष्ट पदार्थों को स्थानांतरण करना या फिर cell से बाहर निकालना होता है। पांचवें नंबर में आता है कोशिका भित्ति। कोशिका भित्ति की खोज रॉबर्ट हुक नाम का वैज्ञानिक ने किया था और कोशिका भित्ति जो होता है वो एक प्रकार का चयनात्मक पारगम्य की तरह वर्क करता है, चयनात्मक झिल्ली की तरह वर्क करता है, क्योंकि ये हानिकारक पदार्थों को बाहर करता है और लाभकारी पदार्थों को अंदर आने देता है। छठे नंबर में आता है कोशिका झिल्ली, और कोशिका झिल्ली की खोज सिंगर और निकोलस नाम का वैज्ञानिक ने मिलकर किया था और कोशिका झिल्ली का भी वर्क चयनात्मक पारगम्य की तरह होता है। एक्चुअल में कोशिका भित्ति जो होता है वो पेड़ पौधों की कोशिका में पाया जाता है और कोशिका झिल्ली जो होता है वो जंतुओं की कोशिकाओं में पाया जाता है। नेक्स्ट है क्वांटासोम। क्वांटासोम कोशिका के अंगक का नाम है और इनकी खोज पार्क और पोन नाम का वैज्ञानिक ने किया था और इनका मेन वर्क होता है प्रकाश संश्लेषण की इकाई के रूप में। नेक्स्ट देखा जाए राइबोसोम। राइबोसोम जो है पैलेड नाम का वैज्ञानिक ने इनकी खोज किया था और राइबोसोम का मेन वर्क होता है प्रोटीन संश्लेषण प्रोसेस से प्रोटीन का निर्माण करना। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो लाइसोसोम। तो लाइसोसोम या लाइसोसोम जिनका खोज डी दुबे नाम का वैज्ञानिक ने किया था और लाइसोसोम को आत्मघाती की थैली भी कहते हैं। और नेक्स्ट अगर देखा जाए केंद्रक। केंद्रक के खोज रॉबर्ट ब्राउन नाम का वैज्ञानिक ने किया था और केंद्रक का मुख्य कार्य होता है कोशिका का नियंत्रण करना। नेक्स्ट है केंद्रिका, जो केंद्रक के अंदर पाया जाता है और इनका खोज किया था फोनटाना नाम का वैज्ञानिक और केंद्रिका का वर्क होता है आर आर एन ए का निर्माण करना। दोस्तों आर एन ए और डी एन ए के फुल फॉर्म आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। और लास्ट अंगक का नाम है गुणसूत्र। गुणसूत्र का खोज किया था वॉल्डेयर नाम का वैज्ञानिक, वॉल्डेयर। और गुणसूत्र जो होता है एक प्रकार का जीन के रूप में वर्क करता है। चलिए अब हम लोग बात करने वाले हैं इन अंगकों को थोड़ा सा ब्रीफ तरीका से समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कोशिका झिल्ली यानी कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में। दोस्तों प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होता है वो प्रोटीन, लिपिड और प्रोटीन का परत से बना होता है। मतलब ती, उसमें तीन लेयर होता है। पहला लेयर प्रोटीन का बना होता है, बीच वाला लेयर जो होता है वो लिपिड यानी फैट का बना होता है और फिर सबसे लास्ट का जो लेयर होता है वो प्रोटीन का बना होता है। इनका मुख्य कार्य अगर देखा जाए तो कोशिका परिवहन का नियमन करना, चयनात्मक पारगम्य और तीसरा वर्क है कोशिका का संपर्क व आकृति का नियमन करना। चलिए दूसरे नंबर में आता है गोल्जी काय। तो जैसे कि अभी डिस्कस किए थे कि गोल्जी काय का खोज कैमिलो गोल्जी नाम के वैज्ञानिक ने किया था। इसकी संरचना के बारे में अगर देखा जाए तो कोशिका के समीप ये पाया जाता है और इसमें ट्रांजिशनल वेसिकल पाया जाता है, सिस्टर्नी होता है और शास्त्रीय वेसिकल होता है और संग्राही वेसिकल भी इसमें पाया जाता है। मतलब कि सिस्टर्नी जो हो गया वो एक्चुअल में रिसेप्टर होता है और डोनर होता है, जो कि जितने भी टॉक्सिक पदार्थ होता है, इन सबको पैकेजिंग करने का काम करता है और फिर शरीर से बाहर निकालने का भी काम करता है। इनके मुख्य कार्य होता है सेक्रेशन करना, शुक्राणु में एक्रोसोम का निर्माण करना और फिर लाइसोसोम का भी निर्माण करना। सिस्टर्नी, स्रावी वेसिकल और संग्रह संग्रही वेसिकल ही ऐसे इनके ऑर्गेन हैं, गोल्जी काय का ऑर्गेन है जो लाइसोसोम का निर्माण करने में मुख्य भागीदारी निभाता है। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देख लेते हैं लाइसोसोम अंगक के बारे में। तो इनकी खोज डी दुबे नाम का वैज्ञानिक ने किया था। इन्हें आत्मघाती की थैली भी कहते हैं क्योंकि जो लाइसोसोम होता है एक प्रकार का सैनिक की तरह कार्य करता है। अगर देखता है कि cell में कहीं पर गड़बड़ चल रहा है, cell ढंग से function नहीं कर रहा है, तो लाइसोसोम के अंदर में डाइजेस्टिव जूस होता है, डाइजेस्टिव एंजाइम होता है। ये इन डाइजेस्टिव एंजाइम के लेवल को बढ़ाता है और अपने आप को ब्लास्ट करता है, जिसके कारण पूरा का पूरा cell जो होता है विनाश हो जाता है और इसके कारण बाकी सब cell इन्फेक्ट होने से बच जाता है। इसीलिए इनको आत्मघाती की थैली कहते हैं। इनके मुख्य कार्य हो गया अंतःकोशिकीय पाचन, स्वभक्षण और स्वलयन। नेक्स्ट है अंतःप्रद्रव्यी जालिका, जिसको इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी कहते हैं और शॉर्ट फॉर्म में इसको ई आर भी लिखा जाता है। इनकी संरचना अगर देखा जाए तो सिस्टर्नी, वेसिकल्स, ट्यूब्यूल्स द्वारा निर्मित होता है। इनका दो प्रकार होता है इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का, एक होता है रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और एक होता है स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। जो रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है वहाँ पर प्रो सॉरी जो रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है उनमें डॉट लाइक स्ट्रक्चर होता है जिनको राइबोसोम कहेंगे, और इसीलिए ये प्रोटीन का संश्लेषण करता है। और जो स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है वहाँ पर फैट का संश्लेषण होता है, फैट का निर्माण होता है। mitochondria अगर देखा जाए तो कॉलिकर नाम का वैज्ञानिक ने mitochondria की खोज किया था। mitochondria को कोशिका का बिजली घर भी कहा जाता है। अगर इसकी संरचना के बारे में देखा जाए तो दोहरी इकाई झिल्ली द्वारा निर्मित होती है, डबल लेयर का बना होता है, डबल मेम्ब्रेन का बना होता है। इनकी भीतरी झिल्ली पर वलय पाया जाता है जिसे क्रिस्टी कहते हैं। इसे शक्ति केंद्रक भी कहते हैं और power house of the cell भी कहते हैं। इनमें डीएनए की उपस्थिति के कारण प्रतिकरण पाया जाता है। भीतरी झिल्ली पर ईटीएस व श्वसनीय श्रृंखला पाई जाती है। अगर mitochondria का मेन वर्क देखा जाए तो भोजन के ऑक्सीकरण द्वारा एटीपी का निर्माण करना। एटीपी का फुल फॉर्म होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। एटीपी जो हो गया ऊर्जा का एक रूप है। और दूसरा इसका वर्क होता है पित्त पटलिकाओं का निर्माण करना, पीतक पटलिकाओं का निर्माण करना।
नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं राइबोसोम। राइबोसोम की संरचना के बारे में अगर बात करते हैं तो इनकी झिल्ली जो होता है अनुपस्थित होता है, इनमें कोई भी झिल्ली नहीं पाया जाता है। राइबोसोम दो प्रकार को होता है, सेवेंटी एस टाइप और eighty S type. Seventy S type जो है वो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में पाया जाता है और एटी एस टाइप जो हो गया वो यूकैरियोटिक कोशिकाओं में पाया जाता है। राइबोसोम का मेन वर्क अगर देखा जाए तो ये प्रोटीन संश्लेषण का कार्य करता है और इसीलिए इनको प्रोटीन फैक्ट्री भी कहते हैं या फिर कोशिका का इंजन भी कहा जाता है। नेक्स्ट है सेंट्रोसोम। सेंट्रोसोम की रचना के बारे में अगर बात कर लेते हैं तो जंतु कोशिका में एक जोड़ी नलाकार सेंट्रियोल पाई जाती है व इनके बीच 90 डिग्री का कोण पाया जाता है। यह इकाई झिल्ली विहीन होती है। प्रत्येक सेंट्रियोल में तिहरी सूक्ष्म नलिकाओं पाई जाती है, मतलब कि तीन तीन करके सूक्ष्म नलिकाएं इसमें पाया जाता है। इसमें कार्ट व्हील संरचना उपस्थित होती है। अगर इनके मेन वर्क के बारे में बात किया जाए तो कोशिका विभाजन के समय तुर्क तंतुओं का निर्माण करता है सेंट्रोसोम। नेक्स्ट है कोशिका झिल्ली। कोशिका झिल्ली कोशिका का ऊपरी आवरण को कहेंगे। यह दोहरी झिल्ली, दोहरी इकाई झिल्ली द्वारा निर्मित होता है और झिल्ली पर केंद्रक छिद्र पाए जाते हैं। केंद्रक झिल्ली पर फाइब्रस लेमिना नामक पत, परत पाई जाती है। केंद्रक झिल्ली पर फाइब्रस लेमिना नाम का परत पाया जाता है। केंद्रक झिल्ली का मेन वर्क अगर देखा जाए तो केंद्रक वो कोशिका द्रव के बीच परिवहन का नियमन करता है। केंद्रक, अब बात कर लेते हैं केंद्रिका के बारे में। तो केंद्रिका की खोज फोंटेना नाम का वैज्ञानिक ने किया था। इनकी संरचना के बारे में अगर बात किया जाए तो इकाई झिल्ली इसमें अनुपस्थित होती है। इसमें एम्फोर्फस मैट्रिक्स, कणिकामय भाग व तंतुमय भाग पाया जाता है। केंद्रिका का मेन वर्क है राइबोसोम का निर्माण करना और प्रोटीन का संश्लेषण में सहायता प्रदान करना। दूसरा है आर आर एन ए का संग्रहण करना। चलिए नेक्स्ट देखा जाए गुणसूत्र के बारे में, जिसको क्रोमोसोम कहेंगे। इनकी संरचना अगर देखा जाए तो केंद्रक में पाया जाता है। ये विभाजन के समय दिखाई देता है। सामान्य कोशिका में टू एन व युग्मक में एन अवस्था पाया जाता है। अगर देखा जाए तो गुणसूत्र डीएनए व हिस्टोन प्रोटीन के द्वारा ये निर्माण होता है। इनका मुख्य कार्य अगर देखा जाए तो कोशिका के विभाजन, कोशिका की विभिन्न गतिविधियों का नियंत्रण करना। और दूसरा वर्क अगर देखा जाए तो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में अनुवांशिक लक्षणों का स्थानांतरण करना होता है।
चलिए नेक्स्ट अगर देखा जाए तो पच्छाविका, पचमाविका जिसको सीलिया कहेंगे, तो पचमाविका का संरचना जो होता है दो माध्यम, दो माध्य व नौ परिधीय सूक्ष्म नलिकाओं की व्यवस्था युक्त होता है। इसमें इकाई झिल्ली अनुपस्थित होता है। पचमाविका का मेन वर्क अगर देखा जाए तो सिलिएट्स में गमन व पोषण में सहायता होता है और जनन वाहिकाओं व ट्रेकिया में पाई जाती है। नेक्स्ट है लवक के बारे में, यानी कि प्लास्टिड। तो प्लास्टिड की संरचना अगर देखा जाए तो ये दोहरी झिल्ली इकाई युक्त होता है और इनके मेन वर्क अगर देख।